वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का बीईओ की डे वाइज सीरीज में। और डे वाइज सीरीज में जो आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे ये है आपका प्रमुख रोग। ठीक है, बायोलॉजी का बेसिक टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है, पेपर में यहाँ से सवाल आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो ये हमारी डे वाइज सीरीज है, एस सी एस की तरफ से है ये स्पॉन्सर्ड। और इस डे वाइज सीरीज में आपको न केवल बीईओ बल्कि पीसीएस 2024 की कंप्लीट जो है तैयारी करवाई जा रही है, वो भी बिल्कुल फ्री में, Study For civil services की ओर से। ठीक है, तो इस आ, सीरीज में जो आज का हमारा टॉपिक है वो है प्रमुख रोग। ठीक है, इनमें से आपको पेपर में सवाल हंड्रेड परसेंट मिलेगा यहाँ से कोई ना कोई, तो बस इसको अच्छे से पढ़ना है, रिवीजन करना है ताकि पेपर में आप अपना एक नंबर पक्का कराइए। चलिए बिना किसी देरी के जल्दी से शुरू करते हैं। यहाँ पर दिए हुए हैं रोग और बताया गया है वो किसकी कमी से होते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं। पहला यहाँ पर एनीमिया। एनीमिया किसकी कमी से होता है? देखो एनीमिया आयरन की कमी से भी होता है और फॉलिक एसिड की कमी से भी होता है। ठीक, दूसरा रोग है स्कर्वी। स्कर्वी होता है विटामिन सी की कमी से। घेंघा नामक रोग होता है साथियों आयोडीन की कमी से, गले का होने वाला एक रोग है घेंघा। ठीक है, गला बहुत मोटा सा हो जाता है, शायद आपने देखा हो, शायद आपने नहीं भी देखा हो। ठीक है, मेरे एक पड़ोस में एक मास्टर साहब थे, वो उनके घेंघा नाम की बीमारी थी। ठीक है, फिर है मरासमस। मरासमस रोग क्या है? लंबे समय तक उपवास करने के कारण, यानी अगर आप लंबे समय तक भूखे रहें और आपके शरीर में ऊर्जा की कमी हो जाए, ऐसा नहीं कि अभी भूख लग रही है और खाना नहीं खाया तो आपको मरासमस हो जाएगा, नहीं, लंबे समय तक आपके शरीर में ऊर्जा की कमी रहे तब ऐसी स्थिति में जो आपको रोग हो जाएगा वो है मरासमस। ठीक है, अब जैसे होगा क्या कि मान लो आप भूखे रहे, दो चार दिन में आपको भूखे रहना पड़ेगा, मान लीजिए आपको भूखा रहना पड़े तो क्या होगा, आपकी बॉडी में जो जो एनर्जी स्टोर है, जैसे हम जो खाना खा रहे हैं आज के समय में, वो केवल उतना थोड़ी खा रहे हैं जितना हमारी शरीर को आवश्यकता, हम तो उससे ज़्यादा खा रहे हैं। भाई पेट भरने के लिए हम लोग क्या खा रहे हैं? पेट भरने के लिए हम लोग खाना खा रहे हैं, लेकिन जीभ के स्वाद के लिए हम बर्गर खा रहे हैं, चाउमीन खा रहे हैं, पिज़्ज़ा खा रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, तो इन सब में भी तो कैलोरीज तो है ही ना। अब ये कैलोरीज हम जो ले रहे हैं ये केवल अपने जीभ के स्वाद के लिए ले रहे हैं। इसे हिंदी में एक देसी शब्द आता है, एक देसी शब्द आता है चटोरपन, तो ये तो सब जो है हम अपने चटोरपन में कर रहे हैं। एक्चुअल में जो नीड है वो तो केवल खाने की, वो तो हमारे खाने से पूरी हो रही है। अब इनको जब हम खाते हैं तो हमारी बॉडी में जो कैलोरीज इकट्ठी हो रही हैं वो फैट के रूप में जमा हो जाती हैं। इसलिए अगर कभी आपको दो तीन दिन भूखा रहना पड़े और दिमाग को ये संकेत जाए कि अब इसको खाना नहीं मिलने वाला है, तो शरीर को चलाने के लिए दिमाग क्या करेगा, जो फैट इकट्ठा हो गया है आपकी बॉडी में, जो आपने एक्स्ट्रा चीज़ें खा खा के अपने बॉडी में फैट जमा किया है उससे एनर्जी लेना शुरू कर देगा और उस तरीके से आपका शरीर जिंदा रहेगा। लेकिन इसकी भी एक लिमिट है, अगर मान लीजिए आप बहुत लंबे समय तक भूखे रहे तो फिर शरीर में ऊर्जा की परमानेंट कमी हो जाएगी और जो रोग होगा वो है मरासमस। आई बात समझ? आगे है क्वाशरियोरकर, ये क्या है? ये प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है, ध्यान रखना। बच्चों में रिकेट्स जो है विटामिन डी की कमी से होता है, दुनिया जानती है। मवेशियों में एक रोग होता है जिसका नाम है मैड काउ। मैड काउ जो रोग है ये प्रियन नामक प्रोटीन के कारण, मतलब इसकी कमी की वजह से जानवरों में हो जाता है। मधुमेह की बात करेंगे यानी डायबिटीज़, तो डायबिटीज़ दुनिया जानती है किसकी कमी से होता है। अगर बॉडी में इंसुलिन का उत्पादन कम हो जाए या डिसबैलेंस हो जाए तो आपको जो रोग होगा वो है मधुमेह। पेपर में ये भी पूछा जाता है कि इंसुलिन का उत्पादन कहाँ होता है, तो अग्नाशय में होता है, ध्यान रखना। अग्नाशय में जो बीटा कोशिकाएं होती हैं, बीटा कोशिका, यहाँ से उत्पादन होता है इंसुलिन का, ध्यान रखना। और इंसुलिन का काम क्या है? ब्लड शुगर को कंट्रोल करना, ठीक है। आगे है जीरो जीरोप्थैल्मिया। जीरोप्थैल्मिया जो है विटामिन ए की कमी से होता है, आंखों से जो होने वाला रोग है, मतलब आंखों से जुड़ा हुआ रोग है, ठीक है। आगे बेरी बेरी, बेरी बेरी किसकी कमी से होता है? विटामिन बी की कमी से होता है, सबको पता है, दुनिया जानती है। स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग है, मसूड़ों में होता है, ध्यान रखना। सूखा जो रोग है ये बच्चों में विटामिन डी की कमी से होता है, ध्यान रखिएगा। अस्थि मृदुता, इसमें क्या होता है कि अस्थियां यानी जो आपकी हड्डियां हैं बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं, और ये भी विटामिन डी की कमी से होता है, ध्यान रखना, ठीक। हाँ, यानी विटामिन डी की कमी से बच्चों में होगा सूखा रोग और बड़ों में होगा अस्थि मृदुता। फिर है रक्तस्राव, जिसे हम कहते हैं हेमरेज, ये विटामिन के की कमी से होता है, ध्यान रखना। और रतौंधी, ये विटामिन ए की कमी से होता है, बेसिक बात है, आप लोग पहले से जानते होंगे। चलिए आगे देखेंगे रोग और जीवाणु। आगे देखेंगे हम लोग रोग और उनसे जुड़े जीवाणु, <clears throat> मतलब जीवाणुओं से होने वाले रोग, बेसिकली ये हमारा टॉपिक है। चलिए सबसे पहला है इसमें हैजा। आपसे पेपर में सीधे सीधे पूछ लिया जाएगा कि बताइए हैजा किसकी वजह से होता है या हैजा जो है किस जीवाणु के कारण होता है, सीधे सीधे पेपर में आ जाएगा, तो ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है, आपको डायरेक्टली ये नाम याद रखना है, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो हैजा नामक जो रोग है साथियों, ये वेब्रियो कॉलरी नामक एक जीवाणु होता है, एक बैक्टीरिया होता है, उसकी वजह से हो जाता है, ठीक है। फिर है डिप्थीरिया। डिप्थीरिया रोग किसकी कमी से होता है? कैरिनोबैक्टीरियम डिप्थीरिया, ठीक है, ये इस जीवाणु का ही नाम है, ध्यान रखना।
फिर है डायरिया। डायरिया किसकी वजह से होता है? सल्मोनेला टाइफ्यूम्यूरियम, ठीक है, टाइफीम्यूरियम, ये डायरिया इसकी वजह से होता है। सूजाक रोग जो है ये होता है निसेरिया गोनेरिया, ठीक है, ये इसकी वजह से होता है। प्लेग या ब्यूबोनिक प्लेग जो है ये पास्चुरेला पेस्टिस या यर्सिनिया पेस्टिस की वजह से होता है, ये एक जीवाणु का नाम है। सिफिलिस जो है साथियों ये ट्रेपोनिमा पैलिडम की वजह से होता है। कोढ़ नामक जो रोग होता है साथियों, कोढ़, ये होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्री। अब देखो कुछ तो इसमें ऐसे हैं जिनके नाम में ही वो दिया हुआ है, तो फिर आप आसानी से पहचान लोगे, जैसे ये है। अब कोढ़ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? लेप्रोसी बोलते हैं, ठीक है। अब लेप्रोसी से कहा जाता है तो लेप्रोसी जो है कोढ़ का नाम है, तो जिस बैक्टीरिया के नाम में लेप्री आएगा आप लगा देना, ठीक है, बात समझ रहे हैं। अब जैसे ये देखो निमोनिया, निमोनिया में जो बैक्टीरिया का नाम है उसके नाम में ही न्यूमोनिया है, तो ये भी हो जाएगा आसानी से, बात समझ रहे हो नहीं। अब जैसे ये देखो आप, ये है टिटनेस, तो इसके नाम में ही दे दिया है टिटेनी, तो ये भी आप पहचान लोगे। तो बस थोड़ा सा लॉजिक भी आप लगाओगे ना तो आप इसे कर ले जाओगे, ठीक है, बात समझ रहे हो। देखो काली खांसी या कुकर खांसी या कुत्ता खांसी से कहते हैं हम लोग, तो ये किसकी वजह से होता है? बोर्डेटेला पर्टुसिस बैक्टीरिया की वजह से होता है। क्षय रोग यानी टीबी किसकी वजह से होता है? तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की वजह से होता है, सबको पता है, बहुत ही फेमस है, इन फेमस है मतलब। और मैं आपको बता दूं, मुझे भी ये टीबी की गंभीर बीमारी हो चुकी है 2018 में, और मैंने बहुत मुश्किल से इससे विजय प्राप्त करी, बिल्कुल सूख के लक्कड़ हो गया था, भयानक गंभीर बीमारी है भाई टीबी तो, जानलेवा जैसे कहते हैं। धनुष टंकार या टिटनेस नामक जो बीमारी है ये, ये है क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी की वजह से होती है। न्यूमोनिया का मैंने आपको बता दिया। सिफिलिस जो है ये ट्रोपोनेमा पैलिडियम की वजह से होती है। और टाइफाइड जो है इनमें देखो टाइफी आ गया नहीं आ गया, तो इनको आप इस तरीके से आसानी से पहचान लोगे, सल्मोनेला टाइफी। चलिए अब यहाँ पर है कुछ रोग और उनसे बचाव के टीके, इन्हें भी देख लेते हैं। चलो भाई देखिए, सबसे पहला है टिटनेस। टिटनेस के लिए लगाया जाता है डीपीटी। देखो डीपीटी का आप फुल फॉर्म जान लो पहले, डीपीटी। डी का मतलब हो गया डिप्थीरिया, पी का मतलब हो गया पर्टुसिस, पर्टुसिस को हिंदी में कहते हैं काली खांसी, और टी का मतलब हो गया आपका टिटनेस, ठीक है। तो डीपीटी का मतलब क्या है? डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टीबी। डिप्थीरिया की बीमारी आप समझ रहे हो, पर्टुसिस को कहते हैं हम लोग काली खांसी, और टी फॉर हो गया टेटनेस। तो इन तीनों के लिए काम आता है डीपीटी, इन्हीं तीन बीमारी के लग रहा है। देखो टेटनेस के लिए हो गया, डिप्थीरिया के लिए हो गया, और पर्टुसिस यानी काली खांसी के लिए हो गया। बीसीजी का टीका है, ये काम आता है टीबी में, ठीक है। पोलियो का टीका जो है पोलियो में काम आता है, और टीएबी नामक जो टीका है ये आता है टाइफाइड की बीमारी में काम, ध्यान रखना, ठीक। आगे देखते हैं, आगे है मनुष्य में होने वाले अंतःस्रावी रोग, चलिए देखते हैं। पहला रोग है टिटेनी। ये क्या होता है? तो पैराथर्मोन के अल्प स्रवण के कारण ये बीमारी होती है। फिर है अगली जो बीमारी है वो है विरिलिज्म। ये किसकी वजह से होती है? एड्रीनेलिन के अधिक स्रावण के कारण। ग्रेव्स रोग कब होता है? जब थायरॉक्सिन हार्मोन का अति स्रावण होने लगता है। डायबिटीज मेलिटस कब होता है? जब इंसुलिन हार्मोन कम निकलने लगता है। महाकायता कब हो जाती है? जब पीयूष ग्रंथि की अग्रपालिका से एस टी एच हार्मोन का अधिक स्रावण होने लगता है। एडिसन रोग कब होता है? जब कार्टिन हार्मोन का स्राव कम होने लगता है। घेंगा रोग कब होता है? जब थायरॉक्सिन हार्मोन की कमी हो जाती है तब होने लगता है। बौनापन कब होता है? जब ग्रोथ हार्मोन में, जब ग्रोथ हार्मोन का स्राव कम हो पीयूष ग्रंथि में। मधुमेह कब होता है? मधुमेह में भी जो दिया हुआ है वो है इंसिपिड्स। तो वैसो, ये लिखा हुआ है वैसोप्रेसिन हार्मोन की कमी के कारण होता है। एक्रोमेगली कब होता है? जब ग्रोथ हार्मोन अधिक निकलने लगे। एक्स ऑप्थोलमिक ग्वाटर ये कब होता है? जब थायरॉक्सिन हार्मोन की मात्रा अधिक हो जाए। फिर है मिक्सीडेमा, ये कब होता है? थायरॉक्सिन हार्मोन के बहुत कम स्रावण होने पर। आगे बढ़ते हैं। आगे है पौधों में होने वाले प्रमुख जीवाणु जनित रोग। अभी तक हम इंसानों के रोग देख रहे थे, अब पौधों के रोग देखेंगे। आलू में एक रोग होता है शैथिल रोग, किसकी वजह से होता है? ये होता है स्यूडोमोनम सेलानेरिसम, मतलब स्यूडोमोनम और सेला नेरीरम, नेसीरम, ठीक है, इसकी वजह से होता है। नाम यार टेढ़े मेढ़े याद करना पड़ेगा। क्राउन गॉल रोग एग्रोबैक्टीरियम और ट्यूमीफिशियंस इसकी वजह से होता है। <clears throat> बंद गोभी में काला गलन जेंथोमोनास कैम्पोस्ट्रेस इसकी वजह से होता है। नींबू में कैंकर रोग किसकी वजह से होता है? जेंथोमोनास सिट्री की वजह से होता है। आगे देखो, पौधों में कवक की वजह से होने वाले रोग, ठीक है, तो गेहूं में काला किट रोग रोग होता है, ये होता है पक्सीनिया, पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रीटिसाई। गेहूं में स्मट रोग होता है एस्टीलेंगो नूडा ट्रीटिसाई। आलू में अगेती अंगमारी रोग होता है अल्टरनेरिया सोलोनी की वजह से। गेहूं में पछेती अंगमारी रोग होता है फाइटोफेथेरा, फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस। आलू में वार्ट रोग होता है सिनकाइट्रियम एंडोबायोटिकम की वजह से। नाम यार टेढ़े मेढ़े, इन्हें पढ़ना पड़ेगा भाई, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। मूंगफली में टिक्का रोग होता है सर्कोस्पोरा फर्सोनेटा की वजह से। गन्ने का लाल सड़न रोग बहुत ही फेमस है, ये किस वजह से होता है? ये होता है कोलीटोटोइकम फलकेटम की वजह से, और ये कवक से होने वाली बीमारी है। ठीक, आगे देखो, धान में भूरी पर्ण चित्ती, ये किसकी वजह से है? कवक की वजह से, और कवक का नाम है हेलमेंथी स्पोरियम ओराइजी। ठीक है, ये वाला। अरहर में मिलानी रोग किसकी वजह से होता है? फ्यूजेरियम ओड़म की वजह से। भिंडी में पीत वर्ण शिरा रोग एक विषाणुजन्य रोग है, सफेद मक्खी इस विषाणु की वाहक होती है, ध्यान रखना। आगे है तत्वों की कमी से होने वाले विभिन्न पादपों में जो रोग होते हैं उनको बात, उनकी बात करेंगे। धान में खैरा रोग जो होता है साथियों जिंक की कमी से होता है। मक्का में सफेद कली रोग जो है जिंक की कमी से होता है। लिटिल लीफ रोग जो है जिंक की कमी से होता है। फूल गोभी में ब्राउनिंग जो रोग है ये बोरॉन की वजह से होता है, बोरॉन की कमी से। चुकंदर में हार्ट रॉट जो है ये बोरॉन की कमी से होता है। सेब में आंतरिक काक जो रोग है ये बोरॉन की कमी से होता है। नींबू में डायबैक रोग जो है कॉपर की कमी से होता है। और पत्ता गोभी में विपटेल जो रोग है ये मॉलिब्डेनम की वजह से होता है। आगे देखिए, आगे है कोशिकाएं और मतलब, कोशिकाएं और उनके खोजकर्ता। ठीक है, जो कोशिकाओं के अंग है उनके खोजकर्ता कौन है, यहाँ से पेपर में एक सवाल आपको मिलने की संभावना है। गोल्जी काय के खोजकर्ता कौन है? जॉर्ज गोल्जी, इन्हीं के नाम पर है। माइटोकॉन्ड्रिया के खोजकर्ता है सी वेंडा। स्फेरिसोम के खोजकर्ता है पर्नर। क्रोमोटिन के खोजकर्ता है फ्लेमिंग। केंद्रिका के खोजकर्ता है फोंटाना। राइबोसोम के खोजकर्ता है पैलेड। जीव द्रव्य के खोजकर्ता है डुजार्डिन। केंद्रकला के खोजकर्ता है हार्टविंग। केंद्रक के खोजकर्ता है रॉबर्ट ब्राउन। क्लोरोप्लास्ट के खोजकर्ता है इस चिम्पर। तारक काय के खोजकर्ता है बेवरी। क्रोमोसोम के खोजकर्ता है हाफ मिक्सचर। अंतः प्रद्रव्यी जालिका के खोजकर्ता है पोर्टर। और लाइसोसोम के खोजकर्ता है क्रिश्चियन डवे। आगे है कुछ विशेषताओं से युक्त पौधे, इनकी हम बात करेंगे जरा।
सबसे लंबी जड़ वाला पौधा है एडेंसोनिया डिजिटेटा। सबसे अधिक आयु वाला पौधा है फुयुरे मांडी। सबसे छोटा पादप पुष्प होता है ओल्फिया का। प्रहोह रहित पौधा है राइजोफोरा। सबसे बड़ा आर्किड है ग्रामेटोफाइलम और स्पेशियोसम, ये रहा। सबसे बड़ा आर्किड जो जो आर्किड पुष्प है वो है फ्रेमीपीडियम कार्डेटम। सबसे बड़ा बीज होता है लोकेडिया का, ध्यान रखना। सबसे विशाल नागफनी होती है से, आ, सेरियम जाइंटियस। सबसे बड़ी पत्ती होती है विक्टोरिया अमेजोनिका की। सबसे छोटा बीज होता है आर्किड का। सबसे बड़ा पुष्प होता है रेफ्लेशिया आर्नोडाई का, ठीक है, ये कई बार एग्जाम में आया है। सबसे छोटी पादप कोशिका होती है माइक्रोप्लाज्म। सबसे छोटा ब्रायोफाइट होता है ये है जुप्सिस जीनस। सबसे बड़ा मेटाफेसिक गुणसूत्र ये होता है ट्रिलियम का। सबसे बड़ा ब्रायोफाइटा है, मतलब सबसे बड़ा ब्रायोफाइट है डाउसोनिया। सबसे बड़ा पादप अंड है साथियों साइकस का। सबसे छोटा स्थलीय टेरिडोफाइट है एजोला कैरोलिनियाना। सबसे छोटा क्रोमोसोम है शैवाल का। सबसे अधिक गुणसूत्र वाला पौधा होता है ओफियोग्लोसम। सबसे लंबा एंजियोस्पर्म वाला पौधा है यूकेलिप्टस। सबसे कम गुणसूत्र वाला पौधा है हैप्लापोस ग्रेसिलस। बुल्फिया जलीय पौधे हैं जो सबसे छोटे आवृत जीवी हैं, ओल्फिया। जड़ विहीन एंजियोस्पर्म कौन सा है? कस्कुटा, बलानोफोरा, ठीक है, इसके अलावा और भी कुछ नाम दिए हुए हैं यहाँ पे, यूट्रिकुलेरिया, एंड्रोवांडा और टेनियाफिलम और वोल्फिया, ये सब जो है ये हैं सारे के सारे जड़ रहित एंजियोस्पर्म, ठीक है। हम्म। आगे देखते हैं प्रमुख, इनको देख लो, ये नीचे रह गए, इनको भी आप लोग देख लो। सबसे बड़ा जियोस्पर्म पौधा कौन सा है? हाइपरियन इसका नाम है, ठीक है। सबसे कठोर कास्ट किसका होता है? हार्ड वीकिया बाइनेटा का। सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म किसका है? जामिया पिग्मिया का। और सबसे हल्की कास्ट होती है बालसा, बालसा ही याद रखना, इसी से काम चल जाता है, ठीक है। सबसे हल्की लकड़ी जो होती है बालसा की होती है। आगे है प्रमुख जीव वैज्ञानिक और उनका योगदान मानवता के लिए क्या है, चलिए देखते हैं। सबसे पहला है जोनस साल्क, इन्होंने क्या किया? पोलियो के टीके की खोज की, ध्यान रखना, ठीक।
यंग एंड सिम्पसन, इन्होंने क्या किया? इन्होंने क्लोरोफॉर्म के साथ पहला नशा जेम्स यंग सिम्पसन द्वारा किया गया था, ठीक है, मतलब क्लोरोफॉर्म देकर किसी को बेहोश करना। कार्ल लैंडस्टीनर ने क्या किया? ए बी ओ रक्त समूहों की खोज, आर एच फैक्टर की खोज तथा प्रतिजन की खोज, ये कार्ल लैंडस्टीनर ने की है। एडवर्ड सेविन ने क्या किया है? ओरल पोलियो वैक्सीन, अभी जो दो बूंद जिंदगी की पिलाई जाती है ना पो-, पोलियो की दवा में, उनकी खोज करने वाले व्यक्ति यही थे, एल्बर्ट सेविन, ठीक। <clears throat> फिर है ए आई ओपेरिन, रासायनिक विश्लेषण द्वारा जीव की प्रथम उत्पत्ति का विवरण इन्होंने दिया था। बैटसन ने क्या किया है? जेनेटिक शब्द का प्रतिपादन किया है। एंड्रियास वेसालियस ने क्या किया है? आधुनिक शरीर रचना के, मतलब आधुनिक शरीर रचना विज्ञान के जनक जो है वेसालियस हैं। आगे देखो, एक जीन एक एंजाइम एक रासायनिक प्रतिक्रिया का सिद्धांत दिया है जॉर्ज बीडल और एडवर्ड टेटम ने। डॉक्टर बीडल और एडवर्ड बेस्ट ने क्या किया है? पहली बार अग्नाशय से इंसुलिन हार्मोन को सफलतापूर्वक अलग किया, ठीक है। आगे है क्रिस्टियान बर्नार्ड, इन्होंने क्या किया? पहला हृदय प्रत्यारोपण किया है। चार्ल्स डार्विन ने क्या किया है? जैव विकास का मत ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक बुक में किया है इन्होंने, ध्यान रखना। ड्रेसर ने क्या किया है? एस्पिरिन दवा की खोज की है। अर्नेस्ट हीकल ने क्या किया है? बायोजेनेटिक्स शब्द का प्रतिपादन किया है। जेबी फार्मर और जे ई मूर ने क्या किया है? अर्धसूत्री विभाजन शब्द 1905 में जेबी फार्मर और जे ई मूर द्वारा ही गढ़ा गया था। आस्कर हर्टविंग ने क्या किया है? अठारह सौ सड़सठ में जर्मन जीव विज्ञानी आस्कर हर्टविंग द्वारा समुद्री आर्चिन अंडों में पहली बार अर्धसूत्री विभाजन की खोज की गई थी। फ्रांसिस गैल्टन ने क्या किया है? यूजेनिक्स के जनक इनको माना जाता है। फंक ने क्या किया है? उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ बारह में फंक ने मूल रूप से विटामिन शब्द गढ़ा था। तो विटामिन शब्द किसने दिया? फंक ने दिया, ध्यान रखना। ग्रेगर मेंडल कौन है भैया? <clears throat> तो इनके बारे में तो मैं समझता हूँ सबको पता है, सब जानते हैं। ग्रेगर मेंडल ने मटर के पौधे पर अपने काम के माध्यम से वंशानुक्रम के मूलभूत नियमों की खोज की थी। मटर के पौधे पर इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए थे। थॉमस हक्सले, इन्होंने क्या किया? प्रोटोप्लाज्म को जीवन का भौतिक आधार कहा जाता है और माना के जीवन की संपत्ति इस पदार्थ के भीतर अणुओं के वितरण से उत्पन्न होती है। संपत्ति नहीं, यहाँ पर होगा जीवन की उत्पत्ति। हुगो डी व्रीज कौन है भैया? उत्परिवर्तन का सिद्धांत इन्होंने दिया है। आगे है डूजार्डिन और जे ई पुरकिंजे। डूजार्डिन ने 1835 में प्रोटोप्लाज्म की खोज की, लेकिन अठारह सौ उनतालीस में जे ई पुरकिंजे ने प्रोटोप्लाज्म शब्द गढ़ा। प्रोटोप्लाज्म एक रंगहीन पदार्थ है जिसमें कोशिका के सभी जीवित घटक शामिल होते हैं। फिर है विल्हेम जोनासन जोहानसन, इन्होंने क्या किया? डेनिश वन, वनस्पति शास्त्री विल्हेम जोहानसन ने आनुवंशिकता की मेंडेलियन इकाइयों का वर्णन करने के लिए जीन शब्द जो है गढ़ा था, ध्यान रखना।
आगे है जीन बैप्टिस्ट लेमार्क। <clears throat> लेमार्कवाद का प्रतिपादन Jean Baptiste de Mona, de Monod Lamarck द्वारा 1744 से अठारह सौ उनतीस में किया गया था। जैकब और Jacques Monod, operation theory Francois Jacob और जैक्स मोनाड द्वारा प्रस्तावित जीन विनियमन की अवधारणा है। लुई पास्चर ने क्या किया है? किडवन की खोज की है और लुई पास्चर ने ही रेबीज का टीका भी खोजा है, ध्यान रखना रेबीज। आगे देखो, अर्नेस्ट रुस्का और मैक्स नाल। अर्नेस्ट रुस्का और मैक्स नाल ने 1931 में अपना पहला इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बनाया। रॉबर्ट हुक ने क्या की? कोशिका की खोज की है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। कोशिका शब्द का परिचय माइक्रोग्राफिया नामक पुस्तक लिखी है इन्होंने और कोशिका विज्ञान का जनक इन्हें कहा जाता है। डॉक्टर रॉबर्ट जार्विक कौन है? डॉक्टर रॉबर्ट जार्विक पहले स्थायी कृत्रिम हृदय पर अपने काम के लिए प्रसिद्ध हैं, जो सफल साबित हुआ। आगे देखो, पैट्रिक स्टेप्टो और रॉबर्ट एडवर्ड्स, इन, इन लोगों ने विंटो फर्टिलाइजेशन यानी आईवीएफ एक सहायक प्रजनन तकनीक है जिसे शुरुआत में 1970 के दशक में पैट्रिक स्टेप्टो और रॉबर्ट एडवर्ड्स द्वारा क्षतिग्रस्त या अवरुद्ध फैलोपियन ट्यूब के कारण होने वाली महिला बांझपन के इलाज के लिए शुरू किया गया था। यानी आईवीएफ तकनीक के खोजकर्ता भैया यही है। आगे रॉबर्ट कोच। रॉबर्ट कोच ने अठारह सौ बयासी में बेसिलस मतलब ट्यूबरकल बेसिलस की खोज की जो तपेदिक का कारण बनता है। अठारह सौ चौरासी में हैजा बेसिलस और वेब्रियो कॉलरी की भी खोज इन्होंने ही की है, रॉबर्ट कोच ने। ठीक है, आगे Robert Weinberg. Doctor Robert Weinberg को मानव मूत्राशय कैंसर कोशिका रेखा में पहली बार पहचाने गए मानव ऑन्कोजीन की खोज करने का श्रेय दिया जाता है। <clears throat> आगे स्लेडेन और श्वान। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन वर्ष अठारह सौ उनतालीस में जर्मन वनस्पति शास्त्री स्लेडेन और अंग्रेजी प्राणी शास्त्री श्वान द्वारा किया गया था, ध्यान रखना। आगे है सेलमैन वैक्समन। स्ट्रेप्टोमाइसिन की खोज तथा एंटीबायोटिक शब्द का परिचय इन्होंने ही दुनिया को करवाया। आगे विलियम हार्वे, उससे पहले है एस टी हक्सले। जाति आवर्तन नियम बायोजेनेटिक्स लॉ का जो है प्रतिपादन हक्सले ने किया है। विलियम हार्वे ने क्या किया है? ब्लड सर्कुलेशन की खोज की है। वाल्डेयर हर्ट्स ने क्या किया है? गुणसूत्र शब्द का परिचय करवाया है। फ्लेमिंग ने क्या किया है? शब्द माइटोसिस अठारह सौ बयासी में वाल्थर फ्लेमिंग द्वारा गढ़ा गया था। वाटसन और क्रिक ने क्या किया है? डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल दिया है। जेड जेनसन और एच जेनसन ने पहली संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का निर्माण किया है।
अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या किया है? पेनिसिलिन की खोज की है। रॉबर्ट हुक ने क्या किया है? कोशिकाओं में केंद्रक की उपस्थिति की खोज और उसका नामकरण। ब्राउनियन गति का प्रतिपादन भी इन्होंने ही किया है। रोनाल्ड रॉस ने क्या किया है? मादा एनोफिलीज मच्छर के आमाशय में प्लाज्मोडियम के अंडक की खोज की है। आर अल्टमान ने न्यूक्लिक अम्ल शब्द का प्रतिपादन किया है, ध्यान रखना, ठीक है। और लास्ट देख लो इसमें एंटोनी फिलिप्स वैन ल्यूवेनहॉक ने क्या किया है साथियों? सूक्ष्म जीव विज्ञान का जनक इनको माना जाता है एंटोनी ल्यूवेनहॉक का, ठीक है। ये हुआ छोटा सा वीडियो। अगले वीडियो में हम बात करेंगे इसके आगे की, जिसमें हम विज्ञान के और भी जो तथ्य हैं महत्वपूर्ण उनको पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे। और ये है हमारा क्विक रिवीजन साइंस के लिए, ठीक है। तो अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको रेगुलर यहाँ पर दो से तीन मिलते रहेंगे। अच्छे से तैयारी करिए, मेहनत करते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।